नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS Studies पे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे General Knowledge या फिर General Science के ऊपर। तो आप सबको पता ही है कि हमने एक 3000 क्वेश्चन की एक सीरीज स्टार्ट करी है जिसका टेंथ पार्ट जो है हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, name the person popularly known as Gurudev. तो कौन से व्यक्ति हैं जिनको कि पॉपुलरली गुरुदेव के नाम से जाना जाता था? तो हमारा आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जो थे इनको पॉपुलरली जाना जाता था गुरुदेव के नाम से। तो ये जो क्वेश्चन है ये ज़्यादातर आप सबको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, the creator of Sherlock Holmes was. तो शेरलॉक होम्स जो है इसके क्रिएटर कौन है, ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्थर डोले। आर्थर डोले जो हैं ये क्रिएटर हैं जिनके द्वारा बनाई गई थी Sherlock Holmes. Who was the first women to be chief minister of any state? तो भारत की पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर कौन थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुचेता कृपलानी। सुचेता कृपलानी जो थी ये पहली चीफ मिनिस्टर बनी थी किसी स्टेट की भारत में, इंडिया में। तो ये कौन सी स्टेट की चीफ मिनिस्टर बनी थी? तो ये जो थी ये उत्तर प्रदेश स्टेट की पहली वुमेन चीफ मिनिस्टर बनी थी। तो ये आपको याद रखना है कौन सी स्टेट है, तो वो रहेगी उत्तर प्रदेश, और कौन बनी थी तो वो रहेंगी Sucheta Kripalani. A red flower kept in green light will appear. तो अगर हम किसी लाल फूल को हरी लाइट में, ग्रीन लाइट में रखेंगे तो वो कैसा दिखेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा ब्लैक। तो जो रेड कलर का फ्लावर होता है वो रेड से टर्न हो जाएगा ब्लैक कलर में अगर उसको ग्रीन लाइट में रखा जाए। A candidate must have completed what age to be a member of Lok Sabha. तो अगर किसी व्यक्ति को लोकसभा का मेंबर बनना है तो उसकी मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए? तो हमारा आंसर हो जाएगा 25। तो मिनिमम 25 एज होनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति को लोकसभा का मेंबर बनना हो। What is the retiring age of the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट? तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो होते हैं उनकी जो रिटायरिंग एज होती है, जिस एज में वो रिटायर होते हैं वो कितनी होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 65 ईयर्स। तो 65 ईयर्स की एज होती है जिसमें रिटायरमेंट होती है सुप्रीम कोर्ट के जजेस की। Fundamental duties were incorporated in the Indian Constitution on the recommendation of. तो फंडामेंटल ड्यूटीज जो है ये हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ी गई थी कौन सी कमेटी के रिकमेंडेशन के बाद? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्वर्ण सिंह कमेटी। तो स्वर्ण सिंह कमेटी जो है इनके रिकमेंडेशन के बाद जोड़ी गई थी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल ड्यूटीज को। तो ये जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, अक्सर ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है।
The chief constituent of natural gas is, तो चीफ कॉन्स्टिट्यूएंट जो होता है जो कि सबसे ज़्यादा पाया जाता है नेचुरल गैस में, वो क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मीथेन। तो मीथेन गैस जो होती है सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होती है नेचुरल गैस में। BC Roy award is given in the field of, तो बीसी रॉय अवार्ड जो दिया जाता है ये कौन सी फील्ड के लिए दिया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मेडिसिन। तो मेडिसिन फील्ड में दिया जाता है बीसी रॉय अवार्ड को। Who is the first Asian winner of Nobel prize? तो नोबेल प्राइज जो दिया जाता है उसमें पहले जो एशियन विनर रहे हैं वो कौन रहे हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर जो थे ये पहले व्यक्ति थे एशिया के जिनको कि नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। और इनको नोबेल प्राइज कौन सी फील्ड में मिला था? तो इनको लिटरेचर के लिए नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। तो ये भारत के और एशिया के पहले नोबेल प्राइज विनर थे। Who was affectionately known as the grand old man of India? तो grand old man of India के नाम से किसको जाना जाता था? तो हमारा आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी जो हैं इनको grand old man of India के नाम से भी जाना जाता था। तो ये जो निकनेम्स होते हैं ये भी अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। Who among the following has written the famous book Malgudi Days? तो मालगुदी डेज जो कि काफ़ी फेमस बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर के नारायण। आर के नारायण जो है इनके द्वारा एक फेमस बुक है जो कि है मालगुदी डेज। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। मालगुदी डेज जो बुक है ये लिखी गई है आर के नारायण के द्वारा। In which category did Marie Curie win his two different Nobel prizes? तो मैरी क्यूरी जो है इनको दो बार नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया है, तो ये कौन कौन सी कैटेगरीज में मिला है इनको? तो हमारा आंसर आएगा फिजिक्स एंड केमिस्ट्री। तो मैरी क्यूरी जो है इनको फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए दो बार नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, तो एग्जाम में क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि पहले व्यक्ति कौन है जिनको कि दो बार नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया है, तो वो हो जाएंगी Marie Curie. Who is the author of the book to a hunger free world? तो to a hunger free world जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा M S Swaminathan. M S Swaminathan जो है इनके द्वारा एक फेमस बुक है जो कि रहेगी to a hunger free world. तो ये जो बुक है ये लिखी गई है एम एस स्वामीनाथन के द्वारा। एम एस स्वामीनाथन जो है इनको फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन भी कहा जाता है इंडिया में, तो ये भी आपको याद रखना है। International ozone day is celebrated on, तो हर साल इंटरनेशनल ओजोन डे जो होता है ये कौन सी तारीख को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 16 सितंबर। हर साल 16 सितंबर को ऑब्जर्व किया जाता है या फिर सेलिब्रेट किया जाता है international ozone day. Nargol port is located in which of the following state? तो नरगोल पोर्ट जो है ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गुजरात। तो गुजरात स्टेट जो है वहां पे लोकेटेड है Nargol port.
To whom was Bharat Ratna awarded in 1999? तो 1999 में इनमें से किसको भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमर्त्य सेन। तो अमर्त्य सेन जो है इनको भारत रत्न मिला था 1999 में। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि अमर्त्य सेन को नोबेल प्राइज से कौन से साल में सम्मानित किया गया था, तो आपका आंसर हो जाएगा 1998। 1998 में मिला था नोबेल प्राइज और 1999 में मिला था भारत रत्न। तो ये आपको याद रखना है। National youth day is observed every year on. तो हर साल नेशनल यूथ डे जो होता है ये कौन सी तारीख को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 12 जनवरी। हर साल 12 जनवरी को ऑब्जर्व किया जाता है या फिर सेलिब्रेट किया जाता है national youth day. Salal is the hydro power project in which state और यूनियन टेरिटरी? तो सलाल जो है ये कौन सी स्टेट का या फिर यूनियन टेरिटरी का एक हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर जो कि यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, वहां का एक काफी फेमस हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बन रहा है जो कि रहेगा सलाल। तो ये आपको याद रखना है। Which of the following bones does not belong to the ear? तो इनमें से कौन सी बोन है जो कि हमारे कान में नहीं होती? तो हमारा आंसर हो जाएगा फिमर। तो फिमर जो होती है ये प्रेजेंट होती है हमारी थाइज में। ये जो होती है हमारे शरीर की सबसे बड़ी हड्डी होती है, और अगर सबसे छोटी हड्डी की बात करी जाए तो वो जाएगी स्टेप्स। स्टेप्स जो होगी सबसे छोटी होती है और फिमर जो होती है सबसे बड़ी होती है। तो ये भी अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसको कि डब्ल्यू टी ओ के नाम से जाना जाता है, was started in which year? तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है ये कौन से साल में स्टार्ट हुई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1995। तो 1995 में स्टार्ट हुई थी world trade organisation. The Indian war of independence was written by whom? तो इंडियन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा V D Savarkar. V D Savarkar जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है the Indian war of independence. जो ऑथर्स और बुक्स होते हैं इनके ऊपर भी अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। Who was the first Indian women winner of Miss Universe award? तो मिस यूनिवर्स अवार्ड जो होता है इससे पहली भारतीय महिला कौन थी जो जीती थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुष्मिता सेन। तो भारतीय, तो भारतीय एक्ट्रेस जो है सुष्मिता सेन, ये पहली इंडियन वुमेन थी जो कि जीती थी मिस यूनिवर्स अवार्ड को। तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Who prepares the topographical maps of India? तो इंडिया के जो टोपोग्राफिकल मैप्स होते हैं वो किसके द्वारा बनाए जाते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सर्वे ऑफ इंडिया। तो सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा बनाए जाते हैं टोपोग्राफिकल मैप्स इंडिया के।
Who was the author of Gita Govinda? तो गीता गोविंदा जो बुक है इसके ऑथर कौन है, ये किसके द्वारा लिखी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा जया देवी। जया देवी जो है ये ऑथर रहेंगी गीता गोविंदा बुक की। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बुक रहती है जिसके बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। The award given for outstanding performance in sports is, तो अगर कोई व्यक्ति आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस करता है स्पोर्ट्स फील्ड में तो उसको कौन से अवार्ड से सम्मानित किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अर्जुना अवार्ड। तो अर्जुना अवार्ड जो होता है इससे सम्मानित किया जाता है अगर कोई व्यक्ति अच्छी परफॉर्मेंस देता है स्पोर्ट्स फील्ड में। Which of the following story is written by Rabindranath Tagore? तो इनमें से कौन सी स्टोरी है जो कि लिखी गई है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा काबुली वाला। तो काबुली वाला जो स्टोरी है ये लिखी गई है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। ये जो स्टोरी है काफ़ी फेमस स्टोरी रहती है, इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट रहेगा। National rural employment guarantee programme started in, तो national rural employment guarantee programme जिसको कि नरेगा भी कहा जाता है, ये कब स्टार्ट हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2006। तो 2006 में स्टार्ट हुआ था national rural employment guarantee programme, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। Which one of the following African countries is not a member of OPEC? तो ओपेक ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी इनमें से कौन सी अफ्रीकन कंट्री है जो कि मेंबर नहीं है? तो हमारा आंसर हो जाएगा साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका जो कंट्री है ये ओपेक की मेंबर नहीं है। बाकी तीनों जो कंट्रीज हैं, अंगोला जो है ये मेंबर है ओपेक की, लिबिया भी है और अल्जीरिया भी है। तो ये तीनों जो है ये मेंबर कंट्रीज हैं ओपेक ऑर्गेनाइजेशन की। साउथ अफ्रीका जो है ये पार्ट नहीं है ओपेक ऑर्गेनाइजेशन का। Which of the following is the classical dance form of Uttar Pradesh? तो उत्तर प्रदेश स्टेट जो है उसका क्लासिकल डांस फॉर्म कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कथक। तो कथक जो है ये क्लासिकल डांस फॉर्म है उत्तर प्रदेश स्टेट का, तो ये भी आपको याद रखना है। डांस फॉर्म्स भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं, अक्सर एग्जाम में इनके ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कथक जो है ये क्लासिकल डांस फॉर्म है उत्तर प्रदेश स्टेट का। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।